हेलो गुड मॉर्णी एवरिवन कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूँ आप से बच्छ होंगे मस्त होंगे स्वस्त होंगे मैं हो गौट संब रही तो आपलो का बहुत बहुत स्वावत है मेरे चैनल गौट संब किरकेट मैं और आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे है इंडिया वर्सिस सौथ अफरिका के फाइनल मुकाबले की और सौथ अफरिका की अगर मैं बात करो तो सौथ अफरिका से रिलेटेड यानि संबंदित में कुछ बाते आपको ऐसी बताओंगा जो आपको मजबूर कर देगा कि इस वीडियो को आपको लास तक देखना चाहि तो इस वीडियो में ड्रीम एलेज हम प्रेडिक्शन करने जा रहे हैं इंडिया वर्सिस अफरिका की अब प्रेडिक्शन करने से पहले मैं आप सब हिंदुस्तान वासीों को बढ़ाई देना चाहता हूं कि हिंदुस्तान की टीम यानि अपनी इंडिया टीम 2020 के वर्ल्ट सामने कोई खड़ी है तो वो है साथ अफरिका टीम अब साथ अफरिका से रिलेटेड क्या बाते बताना चाहता हूं ध्यान से सुनना को उस दिन पहले की बात है कि वेस्ट इंडीज और अफरिका के जब मुकाबला हुआ था तो इस मुकाबले में मैंने जो प्रेडिक्शन द थोड़े बहुत अपने स्ट्राइडजी की इसमें लगाए और तब जाकर के मैं एक करोड़ पर जीस सका इसलिए मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि अगर आपको लर्निंग लेनी है सिर्व रट्टा वाला काम नहीं करना है तो गोड़ से जरूर फॉलो करें ताकि आप भी एक करोड़ पर कम से कम जीस सकें क्योंकि मेरी इच्छा मेरी कोशिस यही रहती है अब अफरिका से रिलेटेड दूसरी बात क्या बतानी है कि आप सब को पता है कि साउत अफरिका आज से पहले कभी भी यह वर्ल्ड कप के फाइनल के मुकाबले में पहुची नहीं और यही उपर वाले से यह बनाओ कि अगर साउत अफरिका यहाँ पे सेकंड बैटिंग कर जाए तो सेकंड बैटिंग में इसके चोक करने इसके चांसे जो है वो बहुत जादा हाई है तो हम जो टीम बनाएंगे कई प्रकार से बनाएंगे ध्यान से मेरी बात को सुनदा पहला तो बनाएंगे कि अगर इंडिया टीम पहले बैटिंग करती है और यह साउत अफरिका आती है सेकंड बैटिंग करने तो भले अगर चोक ना करे इस बार हो सकता है चलो चोक ना करे तो लड़ाई अच्छी खासी करेगी तो उसके हिसाब से टीम हम अलग बनाएंगे फिर हम बन इस बड़े पॉइंट की बात बोल रहाऊं ध्यां से सोजना ठीक है लेकिन सबसे पहले एक बर मैं आपको एक टीम दिखा दिता हूं जो मैक्सिमम जो जनता है न इसी टीम के साथ जा रही है मतलब जादातर जो जनता है असी से पचासी परसंट जनता वो इसी टीम के साथ और इसी Captain Vice Captain के साथ जा रही है लेकिन मैं आप Steam को दिखाना चाहता हूँ फिर गरबडियां क्या है वो भी बताना चाहता हूँ और फिर मैं आपको कुछ बोलना चाहता हूँ और वार नहीं देना चाहता हूँ कि आप ऐसी गल्ती मत करना चलो तो सुन्लोंनें क्या बनाया है maximum जंताने जाहत और जंताने साथ चार की टीम बनाई हैं इंडियासे साथ खेलाड़ी उठाया और अफरीका के चार खेलाडी और देख सकते हूँ चार खेलाड़ी को ने डिकॉक है यह चार प्लैयर है अब मार्क्रम का तो यह सीन मुझे स को ले लो कुलदीब को ले लो सौर्ड इशिवम्दूवे को ले लो यह चार तो आपको टॉप ओडर में ही चार लेफटी मिल जा रहा है और आयसे में मुझे लगता है कि कम से कम एक से दो और मार्करम मुझे यहां पर गेनबाजी करते हैं दिखाई दे रहा है और विकट ले करते हैं वह सिर्फ कुलदीब यादो के खिलाब खराब नहीं है बलकि जो डिकउफ कर रिकारड वह अर्षदीब के खिलाब भी खराब है तो ऐसे में जब अर्षदीब ने इनको 32 गें पे तीन बर आउट किया तो मैं कहीं नहीं मान के जा रहा हूं कि आज के मैच में एक बड़े प्लियर को Captain Vice Captain बनाया था लेकिन आप गॉट संकरेड फैमिली की जो लोग है आप लोगो अच्छे तरीकेस पता है कि मैंने कुल्दी प्यादो को Captain Vice Captain बोला था मैंने Chris Jordan को बोला था और मैंने अक्छर पतेल को बोला था याद होगा ना आपको मैंने जब तरम कोशिस करकरो उसको पगड़ने की कला सिखा करो तो मैंने आपको बो कला सिखाई थी अक्छा पटे जॉर्डन और कुल्दी प्यादो के पर सिखाया था हलाकि स्विकार करूंगा विराट कोली को भोला था लेकिन नहीं चला था लेकिन आज के मैच में विराट कोली समझ रो बड़ा स्टेज फाइनल का मुकाबला पूरे 2020 मिने चलें क्या कहता है अज लग रहा है कि विराट कोली इस बार कार्नामा करेगा मुझे तो लगता है कि अब तक इतने मौके दिया गया है तो इस बार क्यूं नहीं आखरी मौके क्यूं नहीं इस विराट कोली ने इंडिया कोली देखो मातर 44% मतलब इतना प्रतिशत गिर गया क्योंकि लगातार यह फॉर्म में नहीं न इनका प्रतिशत गिर गया और जनता इनको लगातार बहुत सारी जनता जो है इनको अपने टीम से नकार दी कहां ये 90% पार होते थे आदना कार रही है इसलिए आज के तुरुप आज के मैच के तुरुप के के हैं दूसरा तुरुप का एक का देख लो डैविड मिलर और स्टॉप्स मेरी प्रेडिक्शन सुनो डैविड मिलर और स्टॉप्स को मैं टिक कर देता हूँ और यहीं पर मैं आपको पता देता हूँ कि स्टॉप्स और मिलर में से एक प्लेयर जरूर होगा जो अच्छी पारी खेलेगा अपने टीम के लिए यह रही मेरी प्रेडिक्शन नंबर डो आप दो कहलो पहला कहलो जो भी कहलो लेकिन मुझे लगता है गिराट कोली वाला पहला था जो कि आपको भी लगता ही होगा सहमत होगे लेकिन डेविड मिलर और ट्रेस्टन स्टर्स में से देखो एक जरूर होगा जो अच्छी पारी खेलेगा और रीजन पता है कि है मिडल ओर्डर के अंदर ट्रेस्टन स्टर्स और डेविड मिलर ने बहुत अच्छी बल्ले बाजी की है और खास्तों से जब middle order में spinner आते हैं तो spinner के खिलाब इनका जो average है वो 50 के उपर का है दोनों का देखो तो लगबल लगबल करीब करीब उपर नीचे एक दो कर लो यार बट कोई बात नहीं है बट दोनों का जो average है वो 50 के करीब है स्पिनर के खिलाब और दोनों स्पिनर बीच में आकर के खिलेंगे क्योंकि इंडिया टीम में देखो कुल्दी प्याद और चपटेल रवीं जडेजा ये बीच में फिकते हैं और ये बीच में आते हैं इसलिए एक जरूर होगा जो क्या होगा आपका आने वाला किदर ड्रीम टीम में आने वाला है तो ये ट्रम कार्ट की सूची आप यहां से भी निकाल सकते हो और मैं ट्रम कार्ट में आपको बता देता हूँ देखो मार्करम, जॉंसन, ये देखो जडेजा को तो नहीं कुछ कह सकते यार, बहुत गर्बरन लोगा ने कर दिया मार्करम का देखो, मार्करम को पीछे लॉजिक समझना अगर शुरूरात में विकेट गर जाती है आपको हैंडिक्स पता ना, रिजा हैंडिक्स ओडिकॉक के साथ आते है ये इनकी परशानी पता क्या है, इनकी परशानी है की ये शुरुबात में ये विकेट गरा देते हैं मतVAलतां इनकी पावपलें विकेट गर जाती है इस पिन बहुत अच्य किलते हैं लेगर इनकी विकेट गर जाती है और ऐषदीप ने इनकोif कि का इन को ODI कि ऐऄसे थाओ की तुरूपका इक्का और आपको रीजल लॉजिक के साथ समझा रहा हूं बाइटिंं के लिइ भी इची है पालीं के बाणिक लिए बण इश्सेतारी यहां इसलिए सबी किया है और यही काण है अश्दीप कुए मातर कितने लोगों भुड़िघ नताइसा की anno मुझे संमहें लोगों लोगों यह ऐसा मिन ओड किया है शायद दो सकता है कि लास मुकाबला यार यहाँ अपने इंडिया में लोग डिसीजन ना ऐसे डेकरो देखो चुटकी बजाते ही डिसीजन फट से ले ले लेते हैं फट से अर्श पे खड़ा कर डाल देते हैं और फट से फट पे भी फिक देते हैं उठा करके तो एक मैच ला स्ट्राइक रेट भी जो है ना यानि विकेट लेने का गेन की कितने गेनों में वो इनका बुमरा से भी एक इनिंग में अच्छा है तो ऐसे में बुमरा को ठीक है बुमरा को तो टीम में रखना ही रखना है हमारी देश की जान है आन बान शान है लेकि अर्श दीब को प्ल तो यहार ना समझ में आरा है क्यों बाहर कर रखा है बढ़ आप मत करना है यह तुरूप का इका हो सकता है दिल कलेजा फेफड़ा गुर्दा मजबूत होगा अगर डर नहीं लगेगा तो अच्छीप को आप बना दे ना एक मैस के लिए कोई पड़चानी नहीं होगी टीसमसी की बात करो लो तो मतलब क्या बात कर लो टीसमसी का ऑगो पता है कि टीसमसी लगạtार ये विकर्ट चटकाय जारा है और अगर हम रेकौर्ड देखें टीस smarterぎ का ऑगिए तो पिछले 4 해서 लेकिन wissen क्या क्या पत्ता है उम्हों क्या पताना चाहता हूं गहां से सुना पहले inning की बात करोगे तो पहले inning में T.S.M.C. ने 11 मुकाबले में 8 विकेट लिया है 11 मुकाबले में मात्र 8 विकेट लेकिन 2nd inning की बात करोगे तो यहर 10 मुकाबले में 21 विकेट लिया है यानि अगर कोई inning suitable है इनको रखने के लिए तो वो है 2nd inning तो 2nd inning में रखोगे तुरुप का इकका बनेगा पहले निंग में रखोगे रिस्की बन जाएगा बात को ध्यान से समझ करके चलना अब चलो ऐसा मैं करता हूँ कि तुरुप का इकका की मैने सूची आपको दिखा दिये ना अब मैं आपको खिलाडियों के बारे में बताता चलता हूँ कि कौन कौन से निंग में अच्छा है तो चलो गाईज आप स्क्रीन पर अपने देख सकते हूँ मैंने इंडिया टीम के यहां पर लिस्ट ला दिये सामने और दस के दस खिलाडियों सलेक कर लिया और जो अग्यारवा खिलाडी है वो शिवम्दूवे आपको पता है अच्छे तरीके से जो कि कुछ कर नहीं और क तो चलो पता है वो शिवम्दूवे को रखा गया लास मेच मेच फ्रॉपी के इस ते पहले वी बाइस गिन पर थाइसन वारें तो उनकी बाते हम कमी करेंगे तो यह बहुत अच्छी चिए पारी खेलियों और मुश्किल हालात में अच्छी पारी खेल कर टीम इंडिया की यह पार लगाई है तो रिषयपन इस वेरी इंपोर्टेंट प्लियर इंडिया टीम के लिहाज से कर दिखा जाए और हमारे लिहाज से भी पर दिक्कत क्या है कि महराज ने इनको दो बार आउट किया और नोकिया ने एक बार आउट किया है तो मैं आपको रिकॉर्ड बता साथ खेलाड़ी आपको बड़े प्लियर रखने होते हैं और चार खेलाड़ी आपको ट्रम काड यानि तुर्प के एक्के रखने होते हैं तो साथ ही जब रखने है तो आपको समाझ रोना रिस्क थोड़ा लेना पड़ता है तो रिस्क रोई शर्म अप लेना होगा तो सेक या बल्लेबाच कोई है नहीं और फिलाल जो इनके average चल रहा है ना इनसे ज़्यादा average किसी का है नहीं तो सुरुकमार यादो middle order के साफ से spinner के खिलाफ से must पिकोंगे रख लेना ज़रुत पड़े percentage वेकरा कम में मिल रहे हैं वाइस captain बना देना आपके लिए best रहेंगे विराट कोली कितने में मिलना है 44-45% already मैंने बता दिया है विराट कोली का record जो देखोगे जब पहले ने को second जब अवरेज यह रहा है average का तो कोई मतलब वह उसकी बाती मत करो बहुत ज़ादा average ठीक है लेकि मसला पता है कहां फस रहा है मसला फस रहा है रबाड़ा ने इनको चार बार 2020 में और दो बार ODI में आउट किया है Nokia ने भी इनको दो बार आउट किया है महराज ने इनको दो बार आउट किया है कि Nokia ने इनको दो बार आउट किया है और Rabada ने इनको चार बार 2020 में और पांच बार वन डे में आउट किया है आप समझ रहे बात को मैं क्या कहना चाहरा हूँ Johnson वाला खत्रा नहीं है रोज सर्मा Johnson ने इनको आउट नहीं किया है लेकिर Rabada ने चार प्लस पांच बार आउट किया और Nokia ने दो बार आउट किया है और सकंड इनको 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 आइवरेज भी अच्छा नहीं है तो समझ रहे सारी बातों को मैं आपको बस बताते चल रहो है इंट देता चल रहो ठीक है Akshah Patil की बात करो Akshah Patil left-hander है बीच में बल्लेबाजी भी आके कर लेते हैं आपको पता है कि मौका मिलता है बल्लेबाजी भी कर लेते हैं और last match में आपको पता है ने मैंने इनको तुरुक कैका Vice Captain Captain बोलने बनाने को बोला तो और आपने देखा कीनों ने करके दिखाया आज मैं अगर मैं बात करूँ तो सामने मुझे right-hander के तौर पर कुंगों देख रहा है Reza Hendricks देख रहा है और Markham देख रहा है फिर Classen मुझे देख रहा है लेकि फिर इसी बीच में मुझे भी दिखाई देता है कि Dekok left-hander आजाते हैं और Miller भी left-hander आजाते हैं यह दो left-hander भी मुझे दिख रहा है Yes, Stubbs भी right-hander दिख रहा है तो ऐसे में right-left-y combination तो फसा पड़ा हुआ है और उपर कि तरफ लेकिन हाँ चार क्योंकि right-hander है तो ऐसे में अक्छा पटेल कहीं न कहीं आज भी match में क्या कर सकते हैं अच्छा perform कर सकते हैं बिल्कुल अच्छा perform कर सकते हैं हाँ Last मुकाबले के तरह exact वैसा ही कर जाएं यह तो कहना मेली थोड़ा सा मुश्किल हो जागा लेकिन हाँ अच्छा perform, decent perform कर के जाएंगा लेकिन मैं आज बोलूँगा कि अच्छा करेंगे लेकिन आज इनको Captain Vice Captain के लिए मस सोचना मैं आपको बोलना चाहूँगा पॉसनली बोलना चाहूँगा हलाकि अगर आपका दिल करता है तो आप रख सकते हो ठीक है अच्छा कर दोग विगट के हिजाब से मुझे लग ठीक है बट वही है Captain Vice Captain के सवासा मुझे डर लग रहा है Hardik Pandya आपका अच्छा अच्छा की बाइटिंग और बालिंग और बिल्कुल आपको रखके चलना जहे अर जीब की बात करो तो इनका स्ट्राइक डिड विगट रहने का स्ट्राइक बुम्रा से भी तखड़ा है साथ माच में आप बात करोगों तो पंत्रह विगट ले रखा है अर्सटीब का रिकार भी मैं आपको बता है ना सारे बल्ले बाज़ो खिला जो साथ अफिका बल्ले बाज है आपको इसो लिगरने की सामगे, समझो, है। आपको इसे क्या से बता तिया और मनें आपको अफरिका करे साल है। ब यहां सी मैं ने महाराज को SPD कौटा है। क्योंकि अभी देखो तो इन में सबसे कम contribution किसी का फिलहाल में जो दिख रहा है, वो महराज के दिख रहा है, खासते हो से कि इन वाजो सक्षन की बात करो, लेकि एक बात में आपको पता है क्या पताना चाहता हूँ, सेमसी को तो यहां पर आप खुब नजर पर रखे हुए क्योंकि विकेट भी लगाता है, यह चलता रहा है, और सेमसी का अगर देखो गभी, तो सेमसी ने किया कि यह चार मैच में 11 विकेट, लेकि मैं आपको बता है ना कि पहले निंग में 11 मैच में 8 विकेट, लेकि सेकंड बात करो, 10 मैच में 20 विकेट, यानि 2 रिकाट जबरदस्त है, पहले निंग में गरबड़ है, तो ऐसे में पहले निंग में अगर आपको इनको हटा देना चाहिए, लेकिन पहले निंग में अगर आप अफरीका को इस्पिनर रखना चाहते हैं तो मैं बोलूँ का महराज को डाल लेना, महराज के उपर किसी के नजर नहीं, जड़ा देख लो महराज, महराज जी ये रिखिए, 15 परसेंट, तो आप वो होते हैं न, यूपी के भाहसां बोलते हैं, महराज ये कहां से ले लिया विकेट, ये महराज बन सकता है, जो बात में लोग महराज करके पश्ता आउट कर रखा है, बाकी एक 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 चलता है सब का, लेकिन विराट को दो बार, पंत को दो बार, महराज ने आउट किया है, तो डिफरेंशिल प्लेयर अगर कोई बन जाता है, तो वो कुन बन जाता है, केशो महराज, पहला डिफरेंशिल प्लेयर, अब एक प्लेयर का और मैं आपको नाम बताने वाला हूँ जो एक और differential बन सकता है समझेने डिफरेंशियल मतलब जनता एकनम भगा दिये नकार दिये रखे नी दिये करिया रहे यार साइड एटो ऐसा वाला सीन है समझे रहो मतलब एकनम नकार दिये वह फर डालने वाला है लेकिन वह प्लेर वह गाई जो फर डाल देगा तो पहला महराज है दूसरा भी मैं आपको बताता हूँ पहले इनका दिखा लू डिकॉक का पता है डिकॉक का सीन का है मार ओ पीट ओ घर जो ऐसा टाइप वहला है मतलब मार पीट के खेलता है तो इनको जो डर है वह किसके खिलाफ दर है अर्जदीप और लेफटेंडर खिलाफ इनका जो रिकॉर्ड वह अच्छा रही है चाह वह अर्जदीप हो तीन बर आट कर चुक है चाह वह वो के सामने क्लासन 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 देखो कहा तो जाता है कि या वह जबर्दस जिस दिन यह मारेगा धुआ छोड़ा देगा और मार के धागा चुड़ा देगा ऐसा वाला प्लेयर है लेकि 2020 का रिकॉर्ड देखोगे तो रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं है पहले इनिंग मे पहले एवरेज की की तो बाइस क्लाएं और दूसरे नहीं में 25 आवरेज कुछफ नहीं है लेकिन है SPINNER के बहुत अच्य तो जिसमें रखना दागा खोल देने वाल रखना पक्का ये दागा खोलने वाल मारता है लेकिन अभी क्योंकि बहुत नीचे भी आजाते हैं कभी पच्छे प्या जाते हैं कभी चौते बाजाते हैं फिक्स भी नहीं है यह फिर भी मौकी कम है। मौकी कम है। पच्षवे नमर पर चौथे नमर पर ठीक है? एक सिकंड़ गजो मौकी कम का है, चौथे पर नमर जादा मौका जादा है इसीचंट पिनर भी अच्छा है प्रतिश्च भी कम है तुरुप का एक का लगाझ लो वही है सीन है कि जानते है लेफटी खिलाफ खराब है तो अगर हो सकता है कि एक ही रखना एक टीम में और एक टीम में ऐसा करना कि दोनों को अटा जेना बिल्कुल दोनों को अटा जेना और तीसरी टीम बना हो गए तो समझ रहो ना उलट फेर करते हुए दोनों को रख लेना उलट फिर करते हुए लेकिन ध्यान देना पहले निंग में सेकंड निंग मत रखना डैविड मिलर इस टब में से एक को रखना बहुत ज़रूरी है आपका मार्कम चार लेफ्ट हंडर है तो उपका एक कहो सकते हैं मने बता है मार्को जैंसर के आपको एक और बताना चाहता हूँ मार्को जैंसर ध्यान से समझना मार्को जैंसर ने आट मैच में छै विकट लिया है लेकिन पहले इनिंग सेकंड इनिंग के मैं आपको बात बताना चाहता हूँ बिकार है चार मैच में जुरो विकेट तो रखना होगा तो पहले इन गेन बाजी में रख लेना और ध्यान में रखते हुए कि रोहिष शर्मा चाहे विराड कोली आप तो लेफ्टी को आउट नहीं हो रहे हैं लोग लेगिन क्या पता वो क्या पता वाली जो भाशा होती है क क्या पता होजा। यहां वहाला वहाला कर सोच के चलू तब मार्को जैंसन को पहले नहीं में रखना, आह सॉर्जी एक एक रखना प्रक्स्न कमल वरनढम को समझा दिया तो मैंने सारे खिलाड़ियों आप को बता बितान कि नो किया यस नो किया कर चुट गया Rabaelda कर चुट गया रबाला कर सीन समझ हो या cane8 मैच में 120 ले कर खड़े है बाराला को डरॉंच जो रे कर खड़े हैं को डर्रिक नो किया यह दो मिं जो इनके chicken और यहीं नोकिया को देखो कि तो नोकिया ने रोईत को दो बार आउट किया है, नोकिया ने विराट को भी दो बार आउट किया है, और नोकिया ने पंत को एक बार आउट किया है, नोकिया ने स्काई को भी दो बार आउट किया है, यानि यह जो दोनों है ना भाई खत्रा है तो ही क्या है हमारे लिए अच्छा है लेकिन देखो मेरा काम है याप लोग को बताना इसलिए बताना जुरी है कि इन दोनोंने विकेट चटका है शुरू में विकेट चटका है और गंदाती चटका है तो बता दिया, अब मैं आपको एक्या करता हूँ, टीम बता के दिखाता हूँ, ठीक है, लेकिन टीम बनाने से पहले पता है, मैंने जो आपको वादा किया था, कि एक और मैं आपको तुरूप का एक्का दिखाऊंगा, वो दिखा दिता हूँ, और वो तुरूप का एक्का को बहुत गंदे तरिके स्खराब है रबाड़ा नोगिया यर मुझे कहते हुए अच्छा तो नहीं लग रहा है बट अगर सोचो कुछ ऐसा गरबड़ी हो गया कि दोनों के दोनों यह आउट हो जाए तो आपको पता ना रिशब पंथ सुरे कुमार यादा और इसके बाद तीस क्राइ नमबर वगा ना यार किसका शिवंदुबे और तब तक मेडल ओडर आ जाएगा तो मेडल ओडर में कोन गिनमाजी करेगा महराज शैंसी मारकरम और सामने कोने शिवंदुबे और शिवंदुबे को क्यों रखा गया क्यों कि इस पिनर के खिलाफ अच्छा खेलते है तो ऐसे में डिफरेंशिप लेर समझ रो किया है शिवंदुबे ओके चलो सब बता दिया अब मैं आपको एक टीम बना करके दिखा देता हूँ तो चलो गाइस अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो मैं एक टीम मने बना कर रखा और क्या चेंजन दोगा वो यह करता हूँ ठीक है और कंडिशन क्या है कि इंडिया तॉट जीत करके यहां पर पहले बल्ले बाजी अगर करता है अगर पिछ फैवरेबल ऐसा है कि शुरू में इंडिया बल्ले बाजी के ठीक हो फिर धीर जाकर ऐखाग मैं क्जाए वृ किस कडिए किया क्षा थीर खतनी में क्तरा हो जाए या फिर से कि अली में क्या हो जाए चाइँ धिर स्फनार की उग्यों इस प्रतार क का मतन अवैब गाल थाँ है तो इंडिया तो पहस दिजित स तो रोईør शार्मा को बाहर कर गोग दे सोरे कींगा नं को अविराट को लिक हो टै धीम जरूरूरी आसी विपर मेरीजी पहले लेकाना व एकविलकुल को बिलकुल में अगर अगर दो टीम में बना रहा हूं तब टोपत yep भेलेले रिकॉर्ड जानते हो ना कि अफरिका खिलाब बहुत अच्छा है चाहे वो हेंडिक्स हो जाए चाहे वो डिका हो जाए शुरुवात के दोनों बल्लेबाज के खिलाफी रिकॉर्डिन का बहुत जबर्दस्त है तो इस वजह से मुझे रखना पड़ेगा वैसे भी लेफ्टी पिकेगा क्योंकि चाहर लेफटी भी हैं फिर चौथे पच्वे नंबर पर जो*** भी बोलो चाहे पच्छमे नंबर पर च्छ्टे नंबर पर जए कौन है मिलर मतलब एक तीन नंमर के बल्लेबाज और ये छच्टवे नंबर के मै चिसको उठा लिया मिलर को फिर मार्को जैं यह देख लो पहले, एक टीम हमारी यह रही, दूसरी नम्मर टीम यह रही, यह देख लो, दिख लो, और यह मिलर के जगह, ट्रेश्टन स्टप्स को में मिडाल सकता हूँ, इस बात का ख्या लगना, ठीक है, चलो मैं करके दिखा देता हूँ, ताकि आप समझते चलो, यह रह करके 6-5 एक बनाना पड़ेगा, क्योंकि इंडिया टीम से एक बाहर करना है, समझ में यह रहा किसको, पर मैं बताता हूँ, यह दूसरी टीम देख लो, ठीक है, एक टीम और देख लो, यह दोनों गायब, दिख रहा है ना, बहुत रिस्की है, बस क्या करें लेना तो एक दम अच्छे रही जानतो, तो यह रहा है इंड क्लास है, स्टप्स, मार्करम, जॉनस, रबालड़ा, यह पांच, हाला कि इन पांचों के जगर एक को किसी को भी डॉप करके, आप क्या कर सकते हो, कि डिकव को डाल सकते हो, समझ में यह रही बात, डाल सकते हो, क्या पता इंड गिनबाज गरबड कर जाएं, और ऐसे में फिर क्या करना पड़ेगा, एक गिनबाज को हटाना पड़ेगा, और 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 यहां से मुझे डालना दो उनके, दो हमारे, right? छह, पांची है, लेकिन इसमें पता है कौन आ जाएगा? रोहिशर्मा आ जाएगा, आप कोन होगे देखो एक को हटाना पड़ेगा, रोहिशर्मा को डालना पड़ेगा आप एक को हटा कर रोहिशर्मा डालने मतलब क्या है? मजबूरी बन जाती है अक्षर पटेल हार्दिक पंडिया में से एक को ड्रॉप करना मेरी मजबूरी यार मेरी बात को ध्यान से सुनो मेरी बावनाओ को सुनो समझ रो मेरी बावनाओ को थोड़ा से समझो आप लो इन दोनों में से एक को बाहर करना पड़ेगा क्योंकि मुझे बुम्रा कुल्दी पो रखना है, मुझे एक को बाहर करना है, यार एक बल्लेबाज उनका तो रखना ही पड़ेगा, कम से कम, स्टप्स को भी रखना पड़ेगा, तो मैं क्या कर रहा हूँ, ऐसा करता हूँ, रुख जाओ, स्टप्स को टाता हूँ, यहां से एक्षे पै्टिल डाल देना, नहीं डालना होगा तो आपके 1-2, option सोरह कुमार यादos, को बता रहा हूँ हो एकल टारा एक Kyar пес सोरीपड क्थे पैल है। और क्या टीम का नाम दे रहा हूँ यह भी सुनना ठीक है यह आपको सेफ प्लेयर में दे रहा हूँ सेफ प्लेयर में आपको पता है क्या है सुरुक मार यादो के जगा अक्छे पटिल कर देना चाहिए वह आपको सेफ होगा लेकिन नहीं थोड़ा सालग सोचना है तो अक्षे पटेल को हटाते हुए थोड़ा सा रिस लेते हुए आप सुरुक मारे यादों को हलाग यह भी फिर भी क्या सेफी होगा क्योंकि मिडल ओडन में स्पिनर अच्छा खेल ले हैं एक दो तीन चाहर पांच छे वह हैं यहां से तो यहां से जॉंसन को उटाना पड़ेगा मुझे रुख जो ठीक है और यहां से मुझे डालना पड़ेगा दोनों में से एक यह सही है यह सही है जल्दी बताओ सही है या फिर या फिर या फिर या फिर या फिर नौकिया को अटाते हुए नौकिया देखो मैं अलग तरीका सिका रहा हूं सब तरीका बस चुडाते जाओ जो तरीका जो जो बता रहा हूं उसको चुडाओ उसी को सीखो आप देखो मैं कैसे कैस पार माँट मुछ पारो रहा हूँ चैंग में देखो इसे तंख बना रहा हूँ देखो हूँ इसा एट्वाई गरा हूँ यजे को पता है टीम हो इसा ही हो हसी हो ठीक है मर ठाशना इस और है ह已經 सही है न? है और उपरी जाल यह फान पर इंव को किसो को हटागे अच्छी का एक्सिनेंट हो गया है कि वो फस्स फ्लोर से वो नीचे गर गई पैर फिसल गया तो इसलिए मैं तल वीडियो नहीं बना पहले एक फिर भी आज देखो नहीं है रो हॉस्पिटल में एडमिट है आइस यू में है वो दिदी की लड़की है लेकिस के बाउजुर मै और चैन्ट अगर पहली बारा होगे तो इतनी जो मैंने लॉजिक सब को समझा है कैप्टन वाइस के अलगल तरीके समझा है इसके बदलें प्लीज यार आप सब्स्ट्राइब कर दो बेल आगर को हिट लो कैप्टन वाइस के दावधारी बता देता हूं कि जिस टिम में आप सैंसी को बोलूँगा कि सैंसी को आप पहले इनिंग के अंदर आप बनाना चाहोगे तो पहले इनिंग के अंदर सैंसी को आप सारी पहले इनिंग नहीं सेकंड इनिंग अंदर सैंसी को आप रख लेना वाइस कैप्टन के तौर पे तुरूप के के तौर पे सब बता र तो ये इंडिया फैवरिट है तो ये टीम अलग अलग तरीके से मैं आपको बना के दिखा दूगा इसलिए रिक्वेस्ट करता हूँ सब्सक्राइब करके टेलिग्राम से जुड़ जाना अपना प्यार सपोर्ट बनाए रहना अपना ख्यार लखना और अपने से ज़ादा अपने परिवार अपने माता पिता परिवार और बच्चों का प्लीज दाड़िश हुए बच्चों का जरूर ख्याल रखना गॉड़ ब्लस यू अल थैंक यू